हेलो, हाय, नमस्कार, स्वागत है आपका मेरे चैनल jhatpat food recipe में। मैं हूं मौसमी। आज मैं फिर एक नई रेसिपी के साथ आपके सामने हाजिर हुई हूं। आज हम बनाने जा रहे हैं प्रसाद जैसी खिचड़ी। इसके लिए मैंने कुछ टिप्स एंड ट्रिक आप लोगों के साथ शेयर करी है। आप उस टिप्स एंड ट्रिक को फॉलो करके इस खिचड़ी को बनाएं। मैं गारंटी के साथ बोल सकती हूँ कि प्रसाद जैसा ही स्वाद आएगा। प्रसाद जैसी खिचड़ी बनाने के लिए हमें कौन कौन से इंग्रेडिएंट की ज़रूरत है, आइए हम देखते हैं। इसके लिए हम मूंग दाल यूज़ करेंगे, जो हमने हल्का सा रोस्ट करके लिया हुआ है। कच्ची मूंग दाल हम यूज़ नहीं करेंगे। हमने चावल लिया हुआ है, नॉर्मल चावल से हम नहीं बनाएंगे। जिस चावल से हम खीर बनाते हैं हम उसी चावल से आज खिचड़ी बनाएंगे। गोविंदभोग चावल। 2 छोटे छोटे कैरेट को हमने पतले पतले साइजेस में पील करके कट करके वॉश करके रखा हुआ है। एक छोटे साइज का हमने गोभी लिया हुआ है, उसको हमने थोड़ा बड़े बड़े साइज में ही कट करके रखा हुआ है। यहाँ पर हमने थोड़े से पंपकिन लिया हुआ है, इसको भी हमने पील करके वॉश करके कट करके रखा हुआ है। थोड़े से हमने धनिया लीव्स लिया हुआ है, इनको भी हमने साफ करके कट करके फाइन चॉप करके रखा हुआ है। छोटे छोटे साइज के मैंने 4 टोमेटो लिए हुए हैं, इनको भी हमने छोटे छोटे साइज में कट करके रखा हुआ है। मसाले में हमने थोड़े से सब्जी मसाला लिया हुआ है, थोड़े से हमने जीरा धनिया पाउडर लिया हुआ है, थोड़े से हमने साबुत जीरा लिया हुआ है। यहाँ पर हम मिर्च और अदरक थोड़ा सा लेंगे। अदरक हमने लगभग 2 इंच के करीब लिया हुआ है। यहाँ पर हमने 3-4 टीस्पून शुगर लिया हुआ है। थोड़ा सा हमने 1 टीस्पून, 1.5 टीस्पून हमने घी लिया हुआ है। कुकिंग के लिए हम मस्टर्ड ऑयल यूज़ करेंगे और टेस्ट के अकॉर्डिंग हम सॉल्ट ऐड करेंगे। और भी आपके पास जो भी सब्जी अवेलेबल हो, जैसे बीन्स, सीम, तो आप वो भी ऐड कर सकते हैं। आप जितने तरह की सब्जी इसमें ऐड करेंगे ये बहुत ही स्वादिष्ट बन के तैयार होता है। तो आइए हम jhatpat खिचड़ी बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने गैस ऑन कर दिया है, कुकर रख दिया है गैस पर गर्म होने के लिए। कुकर गर्म हो गया है, अब हम इसमें तेल ऐड कर देंगे। जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा हम इसमें जीरा ऐड कर देंगे, जो हमने साबुत जीरा लिया था। जैसे ही जीरा चटक जाएगा 1 बाय 1 सारी सब्जियां इसमें ऐड कर देंगे। सबसे पहले हम गोभी डालेंगे, जो हमने गोभी काट करके रखा है। सबसे पहले हम गोभी इसमें ऐड करेंगे। गोभी को हम हल्का सौते करेंगे, फिर हम नेक्स्ट स्टेप में ऐड करेंगे।
गोभी हल्का सौते हो गया है। अब हम इसमें हमने पंपकिन कट करके रखे थे, अब हम वो ऐड कर देंगे इसमें। जो हमने गाजर कट करके रखा था अब हम वो भी ऐड कर देंगे इसमें। इन सारी सब्जियों को हल्की सौते करेंगे। जब तक ये सब्जियां सौते हो रहा है तब तक हम दाल और चावल की मेजरमेंट की ओर चलते हैं। हमने चावल इस वाले बाउल से 1.5 बाउल हमने चावल लिया हुआ है। जितना भी आप चावल यूज करेंगे उसका 75% आपको दाल यूज करना है। 1.5 बाउल चावल में मैंने इतना सा दाल लिया हुआ है। दाल को हमने रोस्ट करके रखा है, तो हम दोनों को एक साथ मिक्स करके वॉश कर लेंगे। ये सब्जियां हल्के सौते हो गया है। अब हम इसमें टमाटर ऐड कर देंगे। टमाटर के साथ भी हम इसको थोड़ी देर सौते करेंगे। जब तक ये सौते हो रहा है दाल और चावल को वॉश कर लेंगे। सारी सब्जियां हल्के सौते हो गया है। अब हम हमारे पास जो मसाले हैं, जीरा धनिया पाउडर, अब हम इसमें ये ऐड कर देंगे। और ये जो हमने थोड़ा सा MDH मसाला लिया हुआ है ये भी हम इसमें ऐड कर देंगे। और हम इसमें हल्दी पाउडर भी ऐड करेंगे। ये हमने इंग्रेडिएंट में स्किप हो गया है, तो आप इसमें हल्दी पाउडर भी ऐड कर लें। 1.5 स्पून हम हल्दी पाउडर भी ऐड करेंगे, छोटे से स्पून से 1.5 स्पून। मसालों को हम हल्का सा हल्का फ्राई कर लेंगे। बस जो ये हरी मिर्च है ये ऐड कर देंगे। और हमने जो ये ग्रेट अदरक लिया हुआ है इसको हम ग्रेटर से ग्रेट करके इसमें पूरा ही ऐड कर देंगे। अदरक हमने ऐड कर दिया है। अब हम इसमें हमने जो चावल और दाल वॉश कर लिया है अब हम इसको ऐड कर देंगे। दाल चावल और सब्जियों के साथ भी हम हल्का सौते करेंगे। जो दाल और चावल ऐड किया हमने तो उसमें जो मॉइस्चर हुआ उसको हम ड्राई होने तक सौते करेंगे। तब तक हमने जो यहाँ पे शुगर लिया हुआ है 4 टीस्पून, इसको ऐड कर देंगे। और हम टेस्ट के अकॉर्डिंग सॉल्ट ऐड कर देंगे। इन सबको हम हल्का हल्का सौते करेंगे। जब तक ये सौते हो रहा है तब तक हम आज के टिप्स एंड ट्रिक की ओर चलते हैं। प्रसाद जैसी खिचड़ी बनाने के लिए आज का टिप्स है कि आप खिचड़ी में बहुत तरह का दाल यूज़ करते हैं, जैसे उड़द की दाल से भी खिचड़ी बनते हैं, तुअर दाल से भी खिचड़ी बनते हैं, मसूर दाल से भी खिचड़ी बनते हैं। बट आज मैं प्रसाद जैसी खिचड़ी बना रही हूँ, इसलिए हम इसमें मूंग की दाल ही यूज़ करेंगे और हम इसमें प्याज लहसुन यूज़ नहीं करेंगे। दूसरा पॉइंट ये है कि आप जब भी प्रसाद जैसी खिचड़ी बनाएं तो अपने फ़ोन में भजन या भगवान का, जिस भी भगवान को आप श्रद्धा करते हैं उसी भगवान से रिलेटेड भजन लगा दें, तो ये खिचड़ी बिल्कुल ही प्रसाद जैसी ही बनेगी। रेसिपी यही है, आपको साथ में भजन और कीर्तन भी फोन में लगाना पड़ेगा। वाटर ऐड करने के बाद जो हमने ये घी रखा था ऊपर से अब हम ये घी ऐड कर देंगे। अब हम कुकर बंद कर देंगे और मीडियम फ्लेम पर पकने देंगे और एक सीटी आने का वेट करेंगे। जैसे ही एक सीटी आएगा तो गैस बंद कर देंगे। ये एक सीटी हो गया, अब हम गैस ऑफ कर देंगे। हम वेट करेंगे कुकर के खुलने का। स्टीम को निकाल के हम कुकर नहीं खोलेंगे, 10 मिनट वेट करेंगे फिर हम कुकर खोलेंगे। 10 मिनट हो गया, अब हम चेक करेंगे कुकर खोल के। ये देखिए खिचड़ी अच्छे से बन गया है। अब हमने ये जो धनिया पत्ता चॉप करके रखा था ऊपर से इसको ऐड करके इसको मिक्स कर लेंगे और हम मिक्स करके सर्विंग बाउल में सर्व कर लेंगे। खिचड़ी बन के रेडी है। इसके साथ आप पापड़ खाएं, पकौड़े खाएं, चटनी खाएं। ये सब मैंने अपने चैनल में आप लोगों के साथ शेयर किया हुआ है। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। या आप इसको ऐसे भी खाएं तो ये बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। खुद भी खाएं, फ्रेंड्स और रिश्तेदारों के साथ शेयर करें और मुझे कमेंट करें कि ये खिचड़ी की रेसिपी आपको कैसी लगी और ये ट्रिक्स आपको कैसा लगा। मेरे चैनल पे न्यू हैं तो सब्सक्राइब करते हुए जाएं। Bye bye, thanks for watching.